गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Itel A70 के स्मार्ट कॉल सेटिंग्स के बारे में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं इस डिवाइस की smart call settings. So guys, video को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डायलर ओपन कर लेना है, ओके। और यहाँ से सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से अगर आप अपने डिवाइस में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। तो यहाँ से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब आपके पास अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो आपके पास कोई भी कॉल आए या फिर आप किसी को भी कॉल लगाएं, सभी की कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्लैश फॉर कॉल्स। तो इसे अगर आप ऑन कर देंगे तो यहाँ पर जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो आपकी फ्लैश लाइट इस तरीके से ब्लिंक करना स्टार्ट कर देती है, ऑन ऑफ होती है, ओके। तो इसे आप यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अननोन नंबर आइडेंटिफिकेशन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे ऑन कर देना है। जैसे आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर आपको पता चल जाता है कि अननोन नंबर से कॉल आई है। तो जैसे कि यहाँ पर स्पैम वगैरह कॉल आती है, स्कैम वाली, तो यहाँ पर आपको पता चल जाता है, यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर शो करा देता है, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर ऑटो अपडेट डाटा, तो यहाँ पर ओनली वाईफाई है तो यहाँ पर ऑल नेटवर्क कर देंगे तो यहाँ पर कोई भी नेटवर्क होगा कनेक्ट तब भी आपका यहाँ पर शो होता है। यहाँ से बैक आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन वगैरह चेंज कर सकते हैं, ओके। वॉल्यूम को यहाँ पर रिंगटोन की वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है कॉलर आईडी डिस्प्ले, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह की डिस्प्ले में आती है, शो होती है। कोई भी यहाँ पर कॉल आती है तो यहाँ पर ऊपर स्क्रीन पर शो होती है। अगर आप यहाँ से फुल स्क्रीन पे करेंगे तो यहाँ पर फुल स्क्रीन पे इस तरीके से आने लगेगी आपके पास कोई भी कॉल, ओके। तो इस तरीके से आप इसे चेंज कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ से बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपकी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं जो कि आपको ध्यान से देखनी है। जैसे कि यहाँ पर ये है आंसर कॉल यूजिंग फिंगरप्रिंट। अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर आपके पास कोई भी कॉल आ रही है और आपने फिंगरप्रिंट पर इस तरीके से टच कर दिया, ओके, तो यहाँ पर आपकी कॉल रिसीव हो जाती है, ओके, इस तरीके से। और यहाँ पर आपका आ जाता है रिकॉर्ड कॉल यूजिंग फिंगरप्रिंट। अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर कॉल चल रही है, कॉल चलते चलते अगर आपने फिंगरप्रिंट पर यहाँ पर टच कर दिया तो आपकी कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं यहाँ से पावर बटन एंड कॉल, तो क्या होता है, कोई भी कॉल चल रही है और आपने पावर बटन को प्रेस कर दिया तो कॉल कट हो जाती है। नेक्स्ट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं vibrate on answer ended call, तो इससे क्या होता है, जब भी कोई भी कॉल रिसीव होगी या फिर कॉल कट होगी तो आपका फ़ोन वाइब्रेट होता है।
और यहाँ पर आपको मिल जाता है ये कॉल रिमाइंडर। तो यहाँ पर जब भी आपकी कोई कॉल चलती है तो आपको यहाँ पर एक बार फ़ोन वाइब्रेट होता रहता है बीच बीच में। अगर आप इसे ऑन करना चाहें तो कर सकते हैं, बट इसे ऑफ ही कर दें तो बेहतर है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक मिल जाता है स्पीड डायल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम आ जाते हैं बैक, और बैक आने के बाद यहाँ पर अगर आप कोई भी नंबर सेट करना चाहते हैं किसी नंबर पर, जैसे कि आपने डायलर ओपन किया, ओपन करने के बाद आप चाहते हैं हमारे घर वाले का नंबर, पिताजी का नंबर या भैया का नंबर सिर्फ दो नंबर प्रेस करके लग जाए, तो आप करना क्या है, एक नंबर यहाँ पर सेट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस तरीके से प्रेस करके रखना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर दो नंबर पर जाना है और यहाँ पर इस तरीके से ये नंबर हमें लगाना है। तो यहाँ पर कर दिया है और सिंपली बैक चले जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे दो नंबर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये नंबर डायल हो जाता है इस तरीके से। ओके, नेक्स्ट अगर आप चाहते हैं जैसे कि पाँच नंबर पर कोई दूसरा नंबर लगाना, तो यहाँ पर पाँच नंबर प्रेस करके रखेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे और यहाँ पर पाँच नंबर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक नंबर सेट कर देंगे। तो अब यहाँ से बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर पाँच नंबर को प्रेस करके रखेंगे तो ये नंबर हमारा डायल हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने नंबर को कोई भी डायल कर सकते हैं स्पीड डायल से। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ से आपको आना है इस कॉन्टैक्ट वाली लिस्ट पर और यहाँ पर आपके सभी नंबर आ जाते हैं। नंबर आने के बाद यहाँ पर अगर आपको जैसे कि इस नंबर में कोई नाम चेंज करना है या फिर कोई एक नंबर गलत हो गया है तो आप इसे डिलीट ना करके इसी में सही कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर इस नंबर पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिल जाता है पेंसिल का आइकन। तो यहाँ पर इस पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे कि इस नंबर में एक नंबर कम रह गया है तो यहाँ से इस तरीके से क्लिक कर देंगे। यहाँ पर जो भी नंबर कम रह गया वो कर देंगे, या फिर एक्स्ट्रा नंबर हो गया है कोई बीच में वो कट करना है तो कट कर देंगे इस तरीके से। और नेम में कुछ मिस्टेक हो गई तो नेम में इस तरीके से मिस्टेक सही करके आप इस तरीके से जो भी आपको लिखना है वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। ओके, लास्ट नेम है कुछ तो वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। ओके, और यहाँ से आपको सेव कर देना है। तो ये नंबर हमारा दोबारा से देख पा रहे हैं, ये नंबर सेव हो चुका है और यहाँ पर दूसरा नेम आ चुका है। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर अपने नंबर पर कोई फ़ोटो लगाना चाहते हैं, जैसे कि इस नंबर पर मैं फ़ोटो लगाना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका ये आ जाता है ऑप्शन फ़ोटो का, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर चूज़ फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर गैलरी के फ़ोटो ओपन होते हैं, जैसे कि यहाँ पर यह है गैलरी, इस पर क्लिक करेंगे और जस्ट बंद कर देते हैं। यहाँ पर कैमरा पर जाते हैं और यहाँ से इस फ़ोटो को लगा लेते हैं। तो यहाँ पर जिस भी बंदे का फ़ोटो होगा वो यहाँ पर आ जाता है, जिस जिस बंदे का भी यहाँ पर ये नंबर हो उसी का फ़ोटो लगा लेना। ओके, तो यहाँ से इस तरीके से इस नंबर को यहाँ पर सेट करेंगे, इस नंबर पर ये फ़ोटो यहाँ पर आ चुका है। और यहाँ से इसे सॉरी यहाँ से इस तरीके से चूज़ फ़ोटो और जस्ट वन, ओके, यहाँ से हम अभी फ़ोटो ले लेते हैं इस वाले को। ओके, तो ये फ़ोटो आ चुका है। अब यहाँ से इस तरीके से सेट करके यहाँ पर आपको मिल जाता है सेव का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से आपको इसे सेव पर क्लिक कर देना है। तो ये नंबर हम नंबर पर हमारा फ़ोटो सेट हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पर नंबर पर फ़ोटो लग लग चुका है। ओके, नेक्स्ट, अगर आपको यहाँ पर किसी भी नंबर की जैसे कॉल रिकॉर्डिंग करी है तो आपको सुननी है तो यहाँ पर नंबर पर जाएंगे, नीचे आपको मिल जाता है कॉल रिकॉर्डिंग, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिकॉर्डिंग आपकी आ जाती है, जितनी भी रिकॉर्डिंग होती है वो इस नंबर की सभी रिकॉर्डिंग आ जाती है। ओके, तो रिकॉर्डिंग्स को आप यहाँ से देख सकती हैं। नेक्स्ट, यहाँ से अगर आपको इस नंबर को डिलीट करना है तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे मिल जाता है डिलीट कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से डिलीट का ऑप्शन आ जाता है, जैसे यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करेंगे तो ये नंबर डिलीट हो जाता है। नेक्स्ट, यहाँ से अगर आपको इस नंबर को किसी को भेजना है तो आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर शेयर का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर शेयर एज टेक्स्ट या फिर बी कार्ड, तो यहाँ पर शेयर एज टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से आप मैसेज पे जाएंगे और यहाँ पर किसी को भी भेज सकते हैं। जैसे कि इसे भेजना है तो यहाँ पर न्यू मैसेज जाएंगे और यहाँ पर इस नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर सेट कर देंगे और यहाँ से इसे सेंड कर देंगे। यहाँ पर आ जाता है एसएमएस का ऑप्शन, यहाँ पर सेंड का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ से किसी भी नंबर पर आप इस तरीके से मैसेज को अपने भेज सकते हैं और ये नंबर यहाँ पर हमारा शेयर हो जाता है। ओके, नेक्स्ट अगर आपको यहाँ से बैक आना है, ओके, उसके बाद जैसे कि यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे इस नंबर की कोई रिंगटोन अलग लगानी है तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे जाने के बाद सेट रिंगटोन पे जाएंगे और यहाँ पर रिंगटोन आ जाती है। तो इस रिंगटोन की आप अभी तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट है जो कि सभी की रिंगटोन है वही है, तो इसकी अगर आप रिंगटोन अलग लगाना चाहते हैं तो इस नंबर पर रिंगटोन इस तरीके से क्लिक करके यहाँ पर ये ये रिंगटोन सेट हो जाती है। तो हर नंबर की अगर आप अलग अलग रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो हर नंबर की तो लगा नहीं सकते, बट यहाँ पर कुछ नंबर की रिंगटोन आपको अगर चेंज करनी है तो वो यहाँ से आप लगा सकते हैं, अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर जैसे कि अपने इस नंबर को फेवरेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये फेवरेट में आ जाता है। जैसे कि यहाँ पर रिसेंट टास्क में जाते हैं हम तो यहाँ से इस पर तो ये फेवरेट वाला नंबर ऊपर आ जाता है स्टार बन के। ओके, तो फेवरेट जो नंबर होते हैं वो हमारे ऊपर आ जाते हैं, जिन्हें हमें लगाने में आसानी हो जाती है, लिस्ट में हमें ढूंढने की ज़रूरत नहीं रहती है, बिना लिस्ट में ढूंढे हम इस नंबर को डायल कर सकते हैं। Okay, so guys I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।